हेलो दोस्तों, तो एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल siddhant classes में स्वागत है। तो आज हम एक बार फिर से एक और वीडियो लेके आए हैं RRB JE safe zone 2024 के बारे में, क्योंकि आप लोग जान रहे हैं कि हर जोन का जो फॉर्म एनालिसिस का वीडियो है, आरटीआई का रिप्लाई है, वो अब आ रहा है धीरे धीरे। लगभग पाँच से छः जोन का आ गया है, ठीक है। पाँच जोन का कल शाम तक ही आ गया था, आज कम से कम चार से पाँच जोन का और आ जाएगा। वो वीडियो मैं भी डाल दूंगा, जो आरटीआई का सिकंदराबाद का बिला और वो भुवनेश्वर का, जितने मुंबई का, ये सब आने वाला है, तो शाम को इस पर एक साथ और वीडियो डाल दूंगा, ठीक है। तो अगर आप नए होंगे चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को भी शेयर कर दीजिएगा और एक अच्छा सा कमेंट कर दीजिएगा। और कहीं कोई भी दिक्कत होगी किसी भी टॉपिक से, या आपको सी बी टी टू की तैयारी कैसे करें या सी बी टी वन की तैयारी कैसे करें, तो उससे आप जो है कमेंट कर दीजिएगा, आपको उसका जवाब मिल जाएगा। और अगर आपको सी बी टी का नोट्स चाहिएगा, ठीक है, सी बी टी वन का नोट्स चाहिएगा, टू का नोट्स चाहिएगा, टू का तो अभी सिविल इंजीनियरिंग का ही खाली नोट्स है हमारे पास हिंदी में, तो आप उस पर जो है मैं एक व्हाट्सअप नंबर देता हूँ, एक व्हाट्सअप नंबर देता हूँ, इस पर आप मैसेज कर लीजिएगा। देखिए यहाँ थोड़ा सा कर देता हूँ, अगर नहीं दिख रहा होगा, देखिए अब दिख रहा होगा। ये अस्सी इक्यासी बावन अट्ठानवे तिरपन, इस पर आप व्हाट्सअप करेंगे, मैसेज, व्हाट्सअप मैसेज करेंगे तो आपको सी बी टी वन और सी बी टी टू का नोट्स मिल जाएगा, ठीक है। C B T one and C B T two का आपको नोट्स मिलेगा। सी बी टी वन का जो प्राइस है वो आपको एक सौ उनचास रुपये है, हिंदी में है, पूरा ऑल नोट्स, हैंड नोट्स है, हैंड नोट्स, हैंड नोट्स। और C B T two civil engineering का दो सौ उनचास का है, सी बी टी टू का दो सौ उनचास का है, सी बी टी टू का ये है, ठीक है। तो आपको सी बी टी टू का दो सौ उनचास का और सी बी टी वन का जो है आपका नोट्स एक सौ उनचास रुपये का हैंड नोट्स आपको मिलेगा हिंदी में, हैंड नोट्स, ठीक है। तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप मैसेज कर सकते हैं, अस्सी इक्यासी बावन अट्ठानवे तिरपन, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, RRB JE safe zone के बारे में बात करते हैं। क्या रहेगा सेफ जोन, ट्रेड वाइज भी बात करेंगे सेफ जोन के बारे में। देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो सेफ जोन के लिए देखिए इस समय अगर जो आरटीआई आया उस पर अगर हम बात कर लें तो सबसे पहले हमारा जो सेफ जोन रहने वाला है वो रहेगा सिलीगुड़ी। सिलीगुड़ी का जो है पिछले, सिलीगुड़ी का जो पिछले बार जो फॉर्म आए थे उसके एनालिसिस के आगे हम आधार पे पर सीट कैंडिडेट की बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए कैंडिडेट की बात करें, टोटल वैकेंसी यहाँ पर अट्ठाईस है और यहाँ पे जो फॉर्म आए हैं एक मोटा मोटी मैं माना हूँ पच्चीस सौ कुछ फॉर्म आया, तो मैं पच्चीस, क्योंकि बच्चे एग्जाम भी छोड़ेंगे तो एक तो रिजेक्ट होंगे ही, तो मैं पच्चीस सौ मान ले रहा हूँ, पच्चीस सौ इकतीस वगैरह ऐसे कुछ फॉर्म आए हैं, ठीक है। तो मैं टोटल पच्चीस सौ मानता हूँ फॉर्म, क्योंकि बच्चे तो कुछ पेपर तो छोड़ेंगे ही अभी।
अब आप अगर एक आंकड़ा लगाएंगे तो देखिए जो जितनी वैकेंसी है उन्यासी सौ इक्यावन टोटल वैकेंसी यहाँ लिखता हूँ, देखिए समझिएगा ध्यान से, वैकेंसी जो है उन्यासी सौ इक्यावन वैकेंसी है। अब उन्यासी सौ इक्यावन वैकेंसी है तो इसका ये अभी वैकेंसी बढ़ेगी, इंक्रीज भी होगी, लेकिन अभी हम मान रहे हैं इंक्रीज नहीं हुई है, होगी भी नहीं, हम ये मान रहे हैं। तो तब भी इसका पंद्रह गुना अगर आप करेंगे तो एक लाख उन्नीस हज़ार के समथिंग कुछ आएगा, ठीक। अब एक लाख उन्नीस हज़ार बच्चों को पास करना है तो एक लाख उन्नीस हज़ार पास करना है, तो अब इसी का जैसे मान लो अट्ठाईस वैकेंसी है यहाँ पर, तो इसका अट्ठाईस गुणा अगर हम पंद्रह करेंगे तो जितना हुआ उतने बच्चे पच्चीस सौ में से पास करने हैं सिलीगुड़ी में। तो आप सोच लीजिए कटाप क्या जाएगा, कटाप आप सोच लीजिए क्या जाएगा पर पर सीट कैंडिडेट का। तो अगर हम सिलीगुड़ी की बात कर लें, देखिए सिलीगुड़ी का सेफ जोन है, हम उसका ही खाली बात कर रहे हैं अभी। तो सिलीगुड़ी की अगर हम बात कर लें सेफ जोन की, तो सिविल के लिए अगर यहाँ बात कर लें, सिविल के लिए, हालांकि जो मैं कटाप आपको बताऊंगा दो से तीन नंबर चार नंबर एक्स्ट्रा करके ही बताऊंगा, ताकि पीछे आपको मुड़ के ना देखना पड़े, क्योंकि ऐसा हो जा रहा है कि जैसे कि देखिए अगर हम नहीं बताएंगे तो आप मान लो मैं साठ बताया तो आप मॉक टेस्ट में साठ नंबर ही तैयार करके गए, पता चला कटाप बासठ चला गया, आपका नहीं हुआ तो आप कमेंट करोगे कि सर मेरा नहीं हुआ, आपने साठ ही बताया था। तो इस वजह से मैं एक दो नंबर चार नंबर ज़्यादा कहूँगा और आपसे रिक्वेस्ट भी करूँगा कि आप पाँच नंबर एक्स्ट्रा दस नंबर एक्स्ट्रा लेके आप चलो। मैं सत्तर बताऊँ तो आप अस्सी नंबर करो, मैं अस्सी बताऊँ तो आप नंबर नब्बे नंबर की तैयारी करके जाओ, ठीक है। तो इस हिसाब से जो मैं आपको बताऊंगा उस हिसाब से आपको तैयारी करके जाना है, ठीक है। तो उस तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ सिलीगुड़ी का। तो सिलीगुड़ी में जो सिविल का कटाप जाएगा, देखिए पिछली बार की अगर हम कटाप की बात करें तो अड़सठ या उनहत्तर नंबर कटाप गया था, तो इस बार थोड़ा सा कम एनालिसिस है, मतलब बच्चे कम बैठेंगे, तो इस वजह से हम मान सकते हैं कि अगर आरटीआई के रिप्लाई के अनुसार अगर हम बात करें तो जो सिविल का कटाप है वो आपका बासठ से लेके बासठ से लेके अड़सठ के बीच में आपका सिलीगुड़ी का रहने वाला कटाप है। ये आपको तैयारी लगभग अड़सठ से सत्तर नंबर की तैयारी करके जाना है, ठीक है। क्यों आप सत्तर नंबर एक्यूरेट पाइए, ये नहीं कि सत्तर नंबर तैयारी करके गए तो आप साठ ही नंबर सही करके आए, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप अस्सी नंबर तैयारी करके आए लेकिन आपको सत्तर नंबर लाना ही लाना है, तो ये आपका होना चाहिए, ठीक है। फिर बात करेंगे आप मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल की। मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल की अगर हम बात करें तो सिलीगुड़ी में जो मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल की बात करें तो यहाँ पे देखिए उनहत्तर नंबर अगर हम एक एवरेज कटाप माने हैं तो यहाँ पे जो मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल का कटाप रहने वाला है वो आपको यहाँ पे पैंसठ से लेके बहत्तर के बीच में आपको तैयारी करके जाना है, यानी आपको पचहत्तर नंबर का तैयारी करके जाना है, ताकि आपका एक जो मैं कटाप बता रहा हूँ बढ़ा के थोड़ा बहुत दो एक नंबर बढ़ा के बताओ ताकि आपका निकल जाए। बाद में ये ना रहे कि अगर मान लो थोड़ा सा कम बेसी हुआ तो आप मुझे ब्लेम करिए।
ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। और फिर से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अगर आपको नोट्स चाहिए सी बी टी वन का तो आप अस्सी इक्यासी बावन अट्ठानवे तिरपन ए एल पी के लिए, आर आर बी जे ई के लिए, एन टी पी सी के लिए हिंदी में आपको हैंड नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे लिख दे रहा हूँ ए एल पी, एन टी पी सी या जे ई के नोट्स, नोट्स, ठीक। उसके बाद ये सेफ जोन या सेफ स्कोर अभी मैं बता रहा हूँ, लेकिन ये है कि ये सेफ स्कोर बता रहा हूँ, ठीक है। सेफ जोन तो है ही है, लेकिन सेफ स्कोर भी बता दे रहा हूँ आपको, क्योंकि ये आरटीआई का डाटा आ गया तो उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। दूसरा जो डाटा आया है रांची का, रांची, ठीक है। देखिए रांची में जो मैंने आपको बताया था कि लगभग रांची में जैसे पिछली बार 75 नंबर के आसपास कटाव गया था, रांची का हुआ, पटना का हुआ, सब ज़्यादा डेंजर जोन में थे। तो रांची हमेशा से डेंजर जोन में रहा है। रांची हो गया, गोरखपुर हो गया, पटना हो गया, ये सब डेंजर जोन में ही रहे हैं। तो अब की ये जो जोन है रांची वाला, ये मध्यम में रहने वाला है, ठीक है। ना ही ये मतलब इजी जोन में रहेगा, सेफ जोन में रहेगा, ना ही डेंजर जोन में रहेगा, मध्यम में रहेगा। मध्यम का मतलब सत्तर इकहत्तर नंबर वाले में रहेगा। तो पिछली बार जो यहाँ का कटाव गया था 75 नंबर गया था एवरेज कटाव। अब की अगर हम बात करें यहाँ पे सिविल का, तो सिविल का यहाँ पे जो जाने वाला है कटाप, यहाँ पे ये जो कटाप जाएगा, यहाँ पे आप मान के चलिए सिविल का कटाप जो जाने वाला है, आप अड़सठ से लेके तैयारी किए रहिएगा, अड़सठ से लेके चौहत्तर के बीच में सिविल का रहेगा। और मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल की अगर हम बात करें, उनहत्तर से लेके सतहत्तर के बीच में आपका मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल रहने वाले हैं, ठीक है। तो ये तैयारी आपको सतहत्तर नंबर में बता रहा हूँ, आपको अस्सी नंबर की तैयारी करके जानी है, ठीक है। मैं फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जितना लास्ट अंक है इससे आप तीन नंबर आप एक्स्ट्रा लेके चलिएगा, तीन से चार नंबर एक्स्ट्रा लेके तैयारी किए रहिएगा, ताकि आपका लास्ट मतलब क्वेश्चन अगर वहाँ नहीं आ रहा, गलत हो रहा है, तो आपका एक दो क्वेश्चन करो तब भी उतना नंबर आ जाए, ठीक है। तीसरा बात करते हैं हम आपका गोरखपुर का। चौथा बात करेंगे बिलासपुर का। और अभी जो आरटीआई आया ये केवल उसी के हम सेफ जोन बात कर रहे हैं, जो क्या कटाप रहने वाला है सेफ जोन और सेफ स्कोर। यहाँ लिख देता हूँ safe zone and safe score.
ठीक, गोरखपुर की बात करें तो गोरखपुर में जो फॉर्म आए हैं लगभग तैंतीस हज़ार कुछ फॉर्म आए हैं, तो बच्चे एक आध हज़ार तो एग्जाम छोड़ते हैं, लेकिन हम तैंतीस हज़ार मान ले रहे हैं, तैंतीस हज़ार बच्चे अगर मान लो पेपर देते हैं। ठीक, पिछली बार जो यहाँ का जो गया था वो तिहत्तर नंबर गया था। ठीक है, तब भी चौहत्तर चौंतीस या पैंतीस हज़ार बच्चे फॉर्म भरे थे। तो अब की जो पेपर आने वाला है एक नॉर्मल लेवल का पेपर आपको देखने को मिलेगा। पिछली बार तो इजी था, लेकिन अब की आपको नॉर्मल लेवल का पेपर देखने को मिलेगा। तो इस अनुसार अगर हम बात करें तो जो गोरखपुर का कटाप रहेगा, गोरखपुर की अगर हम कटाप की बात करें तो गोरखपुर में सिविल का जो कटाप रहेगा अब की वो एक नंबर से दो नंबर एक्स्ट्रा रहेगा सिविल का कटाप। अगर एवरेज जो कटाप था, देखिए जो एवरेज का कटाप था वो सिविल की अगर हम बात करें तो पैंसठ से लेके पैंसठ से लेके तिहत्तर के बीच में सिविल रहेंगे। और जो बात करें हम इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की बात करें, ई एंड एम की बात करें, ये आपका जो रहेगा सत्तर से लेके छिहत्तर के बीच में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल रहने वाले, ये गोरखपुर का है। ठीक, ये आरटीआई के बेस पे जो मैं आपको कटाप बता रहा हूँ। हाँ, एक चीज़ और बता दे रहा हूँ भाई, देखो फिर से जितने लोग आप लोग देख रहे हो, कहूँगा तो चैनल को तो सब्सक्राइब कर देना आप लोग, लेकिन हाँ अगर वैकेंसी इंक्रीज होती है तो भाई मेरा दोष मत देना, ये कटाप घटेंगे बढ़ेंगे। अगर वैकेंसी इंक्रीज हुई, जोन का चेंज का ऑप्शन खुला, तो फिर उसके बाद जितना जो मैं कटाप बता रहा हूँ सारे गलत हो जाएंगे। अगर वैकेंसी इंक्रीज हुई मतलब दो नंबर कहीं कम हो जाएगा, चार नंबर अधिक हो जाएगा, फिर से मैं कटाप बताऊंगा, ऐसा नहीं है कि फिर से तब कटाप बताऊंगा, लेकिन अभी का जो कटाप बता रहा हूँ वैकेंसी इंक्रीज नहीं होने का तब बता रहा हूँ। बिलासपुर की अगर बात करें, देखिए बिलासपुर में जो आंकड़ा आया था आपकी थोड़ा सा चौंकाने वाला आंकड़ा आ गया। बिलासपुर में बच्चे भरे ही नहीं वहाँ के फॉर्म। हालांकि ये वहाँ का जो एक मतलब बिलासपुर में जैसे और भी जितने यूट्यूब पे सारे सूत्र थे बिलासपुर में सबके फेल हो गए। हालांकि मैंने भी बताया था तो हमारे भी सूत्र बिलासपुर के फेल हो गए। और ऐसा नहीं कि मेरे ही, लेकिन यह है कि कई जितने भी यूट्यूबर हैं सबके बड़े बड़े चैनल सबके, आपका उत्कर्ष हो गया, अड्डा हो गया, अनअकैडमी, सारे सब फेल हो गए बिलासपुर में। बिलासपुर में मैंने ही खुद बताया था कि लगभग पहले तो सतासी हज़ार बताया था, फिर एक लाख के आसपास बताए थे फॉर्म, क्योंकि जितने सूत्र मिले सबके हिसाब से यही था, रजिस्ट्रेशन नंबर के हिसाब से सबके, लेकिन बच्चे यहाँ पे जो है कम हो गए। लेकिन कोई बात नहीं, मैं आपको ये बताना चाहूँगा बिलासपुर में देखिए एएलपी के जो फॉर्म भरे थे तीन लाख फॉर्म आए थे पहले, जब जोन खुला तो साढ़े पाँच लाख हो गए, साढ़े पाँच लाख हो गए, ढाई लाख बच्चे बढ़ गए। तो इस हिसाब से अगर बिलासपुर में सबसे कम है, अगर जोन खुल गया, वैकेंसी बढ़ गई, तो बिलासपुर में यहाँ पचास हज़ार है, लिख के ले लो, डेढ़ लाख के ऊपर ना चला गया तो कहना मेरा चैनल ब्लॉक करवा देना, डेढ़ लाख के ऊपर चल जाएगा बिलासपुर में। तो जो लोग कमेंट किए हैं, संजय वर्मा और दो तीन लोग और हैं, मैं उनको बता देना चाहता हूँ, अगर वो लोग वीडियो देखते तो मैं उनकी बिलासपुर में आपने जो है आंकड़ा गलत बता दिया, तो उनको मैं बता देता हूँ। एक और यूजर करके है, ठीक है, तो कुछ और यादव हैं, दीपांशु, ऐसे कुछ करके बहुत से लोग हैं जिन्होंने कमेंट गलत किया था। हालांकि मैं अभी बर्दाश्त इस वजह से किया हूँ ताकि जोन अगर खुल गया तो फिर मैं उनसे ज़रूर मिलूँगा, तो उनका नाम ज़रूर लूँगा एक बार, ठीक है। तो बिलासपुर की बात करें तो बिलासपुर में पचास हज़ार टोटल फॉर्म आए हैं और यहाँ का जो कटाफ बता दें, अगर सेफ इस समय का कटाफ सिविल का बता दें तो साठ से लेके पैंसठ के बीच में सिविल रहेंगे, साठ से पैंसठ के बीच में सिविल रहेंगे। इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल की अगर हम बात करें तो बासठ से लेके अड़सठ के बीच में इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल रहेंगे। ये आपका सेफ जोन हो गया। ये चार जगह का जो आरटीआई आया है, आया तो एक जगह का और है, लेकिन चार जगह का जो ये आरटीआई आया है ये आपका यहाँ का सेफ हो गया। बचा अब आपका जम्मू। तो जम्मू का जो आपका आरटीआई आया है, ध्यान से देखिएगा, जम्मू में उनतीस हज़ार तिरपन फॉर्म लगभग आए, पचास हज़ार तीन सौ तिरपन फॉर्म तो यहाँ पे बिलासपुर में आए थे, लेकिन जम्मू में उनतीस उनतीस हज़ार तिरपन फॉर्म आए। मैं उनतीस हज़ार मान ले रहा हूँ, तिरपन बच्चे तो फॉर्म छोड़ेंगे ही, पेपर छोड़ेंगे ही। उनतीस हज़ार जो आए हैं जम्मू में, कटाफ तो ठीक ही ठाक जाता है हालांकि, लेकिन अभी अगर हम माने इसके अनुसार माने तो सिविल का जो कटाफ यहाँ जाने वाला है, सिविल का जो कटाफ जाएगा साठ नहीं इकसठ से लेके अड़सठ के बीच में सिविल का रहेगा जनरल का। ये जो कटाफ मैं बता रहा हूँ, देखिए सब जनरल का कटाफ है, सब जनरल का कटाफ है। ओबीसी और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले सब अपना नंबर, ओबीसी वाले पाँच नंबर घटा लें, एससी वाले दस नंबर घटा लेंगे, एसटी वाले बारह से तेरह नंबर घटाएंगे, ईडब्ल्यूएस वाले तीन नंबर घटा के चेक करेंगे, ठीक है। इस तरीके से आप घटा के चेक करेंगे। उनतीस हज़ार। फिर इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की बात करें तो बासठ से लेके आपका उनहत्तर के बीच में इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल रहने वाले हैं।
ये रहा आपका कट ऑफ जो है safe zone and safe score RRB JE basic on RTI, base on RTI, ठीक है। तो बेस ऑन आरटीआई के थ्रू ये जो कट ऑफ मैंने जारी किया है, ये अगर वैकेंसी इंक्रीज नहीं होती है तब का ये कट ऑफ है। अगर वैकेंसी इंक्रीज हो गई तो भाई फिर से एक कट ऑफ ले आऊँगा, उस पर आप बात करेंगे, ठीक है। तो अगर नए होंगे आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और सी बी टी वन का अगर नोट्स चाहिएगा तो ये रहा आपका, देखिए व्हाट्सअप नंबर, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है अस्सी इक्यासी बावन अट्ठानवे तिरपन। इस पर आप एक सौ उनचास रुपये में सी बी टी वन का नोट्स ले सकते हैं, सी बी टी टू का एंड नोट्स आप हिंदी में ले सकते हैं दो सौ उनचास में, ठीक है। तो आप सभी का धन्यवाद हमारे चैनल से जुड़ने के लिए।